Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं सविता। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए B.Ed 2nd year का previous year paper, जो कि 2021 का ये पेपर है। ये पेपर आपका पेपर फर्स्ट है B.Ed 2nd year का, शैक्षिक प्रशासन प्रबंधन एवं पर्यावरणीय शिक्षा यानी कि educational administration and environmental education. तो ये आपका पेपर फर्स्ट हो जाता है। ये पेपर आप सभी के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, कह लीजिए तो रामबाण साबित होने वाला है, क्योंकि previous year paper से काफ़ी क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में रिपीट होते हैं, काफ़ी क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये पेपर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप B.Ed 2nd year में हैं, B.Ed 2nd year का एग्ज़ाम देने वाले हैं 2022 में। तो दोस्तों ये जो पेपर है ये तीन घंटे का पेपर होता है, आपको तीन घंटे का समय दिया जाता है और 80 नंबर का ये पेपर होता है। ये सारी चीज़ें आपको पता होंगी, आपने B.Ed 1st year का एग्ज़ाम दिया है तो उसी के पैटर्न पर आपका B.Ed 2nd year का भी एग्ज़ाम होने वाला है। दोस्तों देखेंगे सेक्शन ए में कौन-कौन से क्वेश्चन आए थे। जैसे कि आपको पता होगा कि यहाँ पर आपसे तीन सेक्शन में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सेक्शन ए में वेरी शॉर्ट, सेक्शन बी और सेक्शन सी। सेक्शन ए में दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें एक क्वेश्चन पर आपको एक मार्क्स मिलेगा। पहला क्वेश्चन था 2021 का कि शैक्षिक प्रशासन को आपको परिभाषित करना है, डिफाइन एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन। आगे देखिए दूसरा क्वेश्चन है शैक्षिक प्रबंधन का महत्व क्या है, संतुलित आहार की परिभाषा लिखिए। यहाँ पर अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो देख सकते हैं इंग्लिश में भी क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। पेपर आपका दोनों लैंग्वेज में आएगा, तो इस बात से आप बिल्कुल भी परेशान ना होइए। आगे देखिए क्वेश्चन क्या है कि योग का महत्व क्या है, स्वच्छता क्या होती है, व्हाट इज हाइजीन। अगला क्वेश्चन जानेंगे संक्रामक रोग का अर्थ क्या होता है, शिक्षा मंत्रालय के कार्य क्या हैं, समय सारिणी का महत्व लिखना है आपको। आगे देखिए पर्यावरणीय शिक्षा की अवधारणा क्या है और एक अच्छे पर्यवेक्षक के गुण आपको लिखने हैं। तो ये कुछ दस क्वेश्चन आपसे सेक्शन ए में पूछे गए थे। अब हम जानेंगे सेक्शन बी के क्वेश्चन यानी कि खंड बा के। तो खंड बा में आपको पांच क्वेश्चन करने होंगे और आठ नंबर आपको एक प्रश्न के लिए यहाँ पर दिया जाएगा। अब देखेंगे क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है पहला सेक्शन बी का कि शैक्षिक प्रशासन के क्षेत्र का आपको वर्णन करना है। ये सारे क्वेश्चन जितने भी हमने देखे हैं सेक्शन ए में, ये सारे क्वेश्चन previous year paper के ही हैं, रिपीट हुए हैं। तो इन देख आप देख सकते हैं कि previous year paper के कितने क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो हो सकता है कि आपके एग्जाम में ये सारे क्वेश्चन ही आए, तो आप इनको ज़रूर से ज़रूर तैयार कीजिएगा। और आपको कोई भी टॉपिक इनमें से नहीं समझ आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, हम उन पर वीडियो बनाएंगे, थ्योरी की क्लासेस आपको प्रोवाइड करवाएंगे। आगे हम देखेंगे क्वेश्चन क्या है। तो अथवा कर कर यहाँ पर दिया जाता है एक क्वेश्चन में दो, कि आपको अगर एक नहीं आता है तो आप दूसरा क्वेश्चन सॉल्व कर पाएँ। अगला है अथवा करके कि स्थानीय स्तर पर शैक्षिक प्रशासन की भूमिका लिखिए।
अगला है विद्यालय बजट क्या होता है, बजट के विभिन्न प्रकारों का वर्णन करो अथवा शिक्षा में राज्य सरकार की भूमिका स्पष्ट कीजिए। आगे देखिए, विद्यालय प्रबंधन के उद्देश्यों का वर्णन कीजिए अथवा प्रधाना अध्यापक के गुणों का वर्णन कीजिए। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन कहता है कि भारत में बढ़ती हुई जनसंख्या एक समस्या है, इसकी विवेचना कीजिए अथवा संक्रामक, संक्रमण क्या है, संक्रामक रोग के संरक्षण के तरीकों का वर्णन करना है। आगे जानेंगे, अगला क्वेश्चन कहता है कि भारत में पर्यावरणीय शिक्षा की क्या आवश्यकता है, विवेचना कीजिए अथवा और प्रशासन और पर्यवेक्षण में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो ये क्वेश्चन आपके सेक्शन बी में आए थे, आपने देख लिए। अब हम जानेंगे सेक्शन सी के बारे में। तो सेक्शन सी की बात करेंगे, खंड सा की। खंड सा में आपको सिर्फ दो क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे और 500 शब्दों में अपना आंसर यहाँ पर लिखना होगा। पहला क्वेश्चन था, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद की संरचना और कार्यों का वर्णन कीजिए। शिक्षा के क्षेत्र में उत्तर प्रदेश के प्रशासनिक ढांचे की व्याख्या कीजिए। आगे देखिए, लिखा है समय सारिणी निर्माण के सिद्धांतों का वर्णन करना है। और लास्ट क्वेश्चन है, योग के अर्थ, उपयोगिता और भेदों को स्पष्ट कीजिए। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की संरचना एवं कार्यों का वर्णन कीजिए। तो ये आपसे पांच क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए हैं, लेकिन सिर्फ आपको यहाँ पर दो क्वेश्चन इनमें से सॉल्व करना है। तो दोस्तों ये सारे क्वेश्चन आपके 2021 में प्रीवियस ईयर पेपर में पूछे गए थे, आप इनको ज़रूर से ज़रूर तैयार कीजिएगा। ये थी आज की वीडियो। आपको वीडियो पसंद आई, क्वेश्चन अच्छे लगे तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करिएगा और अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपकी यहाँ से थोड़ी भी हेल्प होती है तो उसके लिए बहुत ही अच्छा होगा आपके एग्ज़ाम के लिए। तो दोस्तों फिर मिलेंगे अगली वीडियो में कुछ नए क्वेश्चन पेपर के साथ, अगले सब्जेक्ट के साथ। धन्यवाद।